नमस्कार दोस्तों, मैं संदीप, स्वागत है आप सभी का आपके अपने success2u YouTube channel में। दोस्तों आज पार्ट नंबर है ट्वेल्थ। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे हिंदी सोशियोलॉजी यानी कि समाजशास्त्र मॉडल क्वेश्चन के बारे में। आज की इस वीडियो में जितने भी क्वेश्चन होने वाले हैं वो BA first year, second year, third year तीनों ईयर के छात्रों के लिए इंपॉर्टेंट होने वाले हैं और साथ साथ में आप इंडिया के किसी भी यूनिवर्सिटी के छात्र हों सभी के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो कि आने वाले एग्जाम में आप सभी के काफ़ी हेल्पफुल होने वाले हैं। और ये सारे क्वेश्चन प्रीवियस ईयरों में कई बार आ चुके हैं और रिपीट हो चुके हैं, इसलिए मैं आप तक ये सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन प्रोवाइड कर रहा हूँ जो कि आपके आने वाले जो एग्जाम है उसमें बहुत ही आपकी हेल्प करेंगे। ठीक है, तो चलिए बिना देरी के वीडियो में आगे बढ़ते हैं। ये सारे क्वेश्चन आज के जितने भी हैं वो समाजशास्त्र रिलेटेड हैं, तो ये सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं, आप ध्यान से समझिएगा एक एक क्वेश्चन। और कुछ भी बहुत सारी बातें हैं जो कि हम आपको वीडियो के लास्ट में बताने वाले हैं, तो ध्यान से समझिएगा। ठीक है, वीडियो को पूरी तरह बने रहिएगा अगर आपको एग्जाम में अच्छे से समझना है और अच्छे से मार्क्स लाने हैं, अच्छे से नंबर लाने हैं। ठीक है, तो पहला क्वेश्चन है आज की सीरीज का जो है लिखा है कि जनजाति राज्य एवं राष्ट्र को किस प्रकार के समूह के अंतर्गत रखा जाएगा। ऑप्शन आपको मिल जाएंगे प्राथमिक समूह में, संदर्भ समूह में, क्षेत्रीय समूह में, डी नंबर है अस्थायी समूह में। तो जो जनजाति राज्य एवं राष्ट्र को जो समूह के अंतर्गत रखा गया है उसका जो समूह रखा गया है वो है क्षेत्रीय समूह। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा सी नंबर। ये क्वेश्चन एग्जाम में कई बार रिपीट हुआ चुका है, तो आप लोग इस पर ध्यान दीजिएगा और ये आ भी सकता है आपके आने वाले एग्जाम में। ओके, अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है कि संदर्भ समूह का मुख्य आधार नंबर एक है वैयक्तिक संबंध, बी नंबर लघु आकार, सी नंबर संबंधों में घनिष्ठता और डी नंबर सदस्य बनाने की आकांक्षा। तो फिलहाल इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा डी नंबर, संदर्भ समूह का मुख्य आधार है सदस्य बनाने की आकांक्षा। ठीक है, डी नंबर। तो ये सारे जो क्वेश्चन है समाजशास्त्र के जो एक लेसन है सामाजिक समूह, उसी से रिलेटेड ये लिए गए हैं सारे क्वेश्चन। ये सिर्फ समाजशास्त्र के जो आप लोग बुक है ऐसा कह सकते हैं बुक है, या आप लोग कह सकते हैं कि जो सीरीज है उसमें से जो एक लेसन है सामाजिक समूह उसी से रिलेटेड सारे क्वेश्चन है। ठीक है, तो ये पार्टिकुलर एक ही इस लेसन के हैं, तो ध्यान दीजिएगा। ठीक है, और भी बहुत सारे लेसन के मैं वीडियो बनाऊंगा तो उस पर भी ध्यान आप लोग दीजिए, आने वाले टाइम पे मैं वो भी वीडियो बनाऊंगा। ओके, तो अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन लिखा है कि पशु समाज में चींटियों के अतिरिक्त किसमें श्रम विभाजन एवं विशेषीकरण पाया जाता है। तो ऑप्शन आपको मिल जाएंगे मधुमक्खी, बंदर, कौवा, कछुआ। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ए नंबर मधुमक्खी। ठीक है, मधुमक्खी में जो है पशु समाज में चींटियों के अतिरिक्त किसमें जो श्रम विभाजन की विशेषीकरण पाया जाता है वो मधुमक्खी में, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि जिस समूह के सामाजिक प्रतिमान वंशानुक्रम के आधार निर्धारित होते हैं उन्हें कहा जाता है। नंबर एक है जैविक समूह, बी नंबर है जैविक, पहला है कि जैविक समूह प्रतिमान, बी नंबर आनुवंशिक प्रतिमान और सी नंबर जैविक सामाजिक प्रतिमान और डी नंबर जैविक प्रतिमान। तो फिलहाल इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर दोस्तों हो जाएगा वो हो जाएगा सी नंबर जैविक सामाजिक प्रतिमान, ठीक है, राइट आंसर सी नंबर। तो क्वेश्चन को ध्यान से समझिएगा क्योंकि आपके एग्जाम में जो क्वेश्चन आएंगे हो सकता है कि क्वेश्चन का कहने का मतलब एक ही रहे जो मैं आपको बता रहा हूँ, लेकिन क्वेश्चन का जो मॉडल है वो चेंज हो सकता है, घुमा फिरा के हो सकता है, तो आप ध्यान से समझिएगा कि क्वेश्चन, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि सामाजिक, सॉरी, सामुदायिक समूह के निम्नलिखित में से कौन सी विशेषताएं हैं? नंबर एक है जनसंख्या, बी नंबर है आ, हम की भावना, और सी नंबर है निश्चित क्षेत्र, और डी नंबर इनमें से सभी। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा जो सामुदायिक समूह की जो विशेषताएं उनमें से सभी होनी चाहिए, जनसंख्या, हम की भावना और निश्चित क्षेत्र, इसलिए राइट आंसर डी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि निम्न में से प्राथमिक समूह का चयन कीजिए। तो जो प्राथमिक समूह का जो है वो है ग्राम, ऑप्शन मिल जाएंगे मित्र मंडली, राष्ट्र श्रमिक संघ। तो क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा, जो राइट आंसर होगा वो होगा मित्र मंडली, प्राथमिक समूह जो है वो है मित्र मंडली, बी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि समुदाय के लिए किस बात का होना आवश्यक है? निस-, नंबर है निश्चित क्षेत्र या भूभाग, बी नंबर निश्चित संख्या, सी नंबर अव्यक्त लोग, और डी नंबर इनमें से सभी। तो क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा निश्चित क्षेत्र या भूभाग का होना सामुदायिक की बात का होना आवश्यक है, इसलिए राइट आंसर ए नंबर हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि निम्न में से बताइए कि कौन समुदाय है। नंबर एक कस्बा, केंद्रीय लोक सेवा आयोग, सी नंबर है क्रिकेट टीम, और डी नंबर है कॉलेज का छात्रावास। इस तरह के ऑप्शन आपको मिलेंगे तो ध्यान में रखिएगा। तो जो निम्नलिखित में से समुदाय है वो है कस्बा, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ए नंबर। <clears throat> अगला क्वेश्चन की ओर बात करते हैं। अगला क्वेश्चन है कि राजनैतिक संस्थाओं को समझने की कुंजी है। नंबर एक नेतृत्व, सत्ता, सी नंबर राजनीतिक, राजनैतिक दल की अवधारणा, और डी नंबर वोट की अवधारणा। तो क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा सी नंबर राजनैतिक दल की अवधारणा। ओके, अगला क्वेश्चन है कि, ए, जैमिन सॉफ्ट को निम्न में से किस रूप में पहचाना जाता है? नंबर एक समाज, क्षेत्र और समुदाय। अगला ऑप्शन है पड़ोस। तो जैमिन सॉफ्ट को पहचाना जाता है समुदाय के रूप में, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा सी नंबर। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि समिति समुदाय नहीं बल्कि समुदाय के अंतर्गत एक संगठन है, यह कथन किस समाजशास्त्री का है? ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट, तो ध्यान दीजिएगा। इस तरह के एग्जाम में क्वेश्चन पूछ ही लिए जाते हैं, अक्सर आते ही हैं। लिखा है कि समिति समुदाय नहीं बल्कि समुदाय के अंतर्गत एक संगठन है, तो ये जो कथन है वो है माइक, माइका इवर एवं पेज का, इसलिए क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा डी नंबर। ओके, अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि घोष तथा ग्राम इन दोनों प्रकार के गांवों का उल्लेख भारतीय इतिहास के किस युग में मिलता है? नंबर एक है मध्य युग, वैदिक युग, अंग्रेजों का युग जो था, और अगला ऑप्शन है कि धर्मशास्त्र युग। तो क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा डी नंबर धर्मशास्त्र युग। ओके, अगला क्वेश्चन है कि मैकाइवर एवं पेज ने समूह की अपनी परिभाषा में किस बात पर विशेष जोर दिया? ऑप्शन आपको मिल जाएंगे एक दूसरे को प्रभावित करने पर, बी नंबर अर्थपूर्ण उत्तेजना पर, सी नंबर लंबी अवधि से संचार पर और डी नंबर सामाजिक संबंधों पर। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा मैकाइवर एवं पेज ने समूह की अपनी परिभाषा वो उस पर जो जोर दिया था वो सामाजिक संबंधों पर दिया था, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा डी नंबर सामाजिक संबंधों पर। अगला क्वेश्चन है, लिखा है कि अंत सॉरी अंतः समूह एवं बाह्य समूहों के रूप में समूहों का वर्गीकरण किस समाजशास्त्री ने किया? नंबर एक मर्टन, कुले, आगबर्न और डी नंबर समनर। तो क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा डी नंबर समनर। ठीक है, तो अभी जो आपने ऊपर पढ़ा था मैकाइवर पेज एवं पेज और मर्टन, कुले, आगबर्न, समनर, ये सभी समाजशास्त्री हैं। ठीक है, तो वो कंफ्यूज मत होइएगा, ये सभी के जो नाम आ रहे हैं आप लोग को थोड़ा अजनबी लग रहे होंगे, जो फर्स्ट टाइम है, जो रिपीट हो रहे हैं छात्र, जैसे कि सेकेंड ईयर में, थर्ड ईयर में, तो उनको मालूम होगा, लेकिन फर्स्ट ईयर वालों को थोड़ा कन्फ्यूजन हो गई होगी, तो वो समाजशास्त्री हैं सब। ठीक है, अगला क्वेश्चन है कि छुओ और जाओ के संबंध में किस समूह की विशेषता है? नंबर एक सामाजिक, बी नंबर है द्वितीयक यानी कि द्वितीय, और सी नंबर प्राथमिक और डी नंबर इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा द्वितीयक, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा बी। ओके, अगला क्वेश्चन कह रहा है कि निम्न में सामाजिक समूह का उदाहरण है। नंबर एक श्रमिक संघ, परिवार, पति पत्नी और परिवार। दो इसमें है यहाँ पर, आप लोग चाहे इस पे ऐसे भी क्वेश्चन आ जाते हैं, कभी-कभी मिसप्रिंट हो जाता है, तो आप लोग जो पहला रहेगा उस पर टिक करिएगा। ठीक है, जो पहला जैसे दो रिपीट हो जाएंगे एक ही तरह के ऑप्शन, तो पहले वाले पे आप लोग टिक करिएगा, यानी कि बी नंबर राइट आंसर करिएगा। ओके, अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। लिखा है कि निम्न में से कौन संदर्भ का समूह है? नंबर एक है जहाज पर कार्य करने वाला अभियंता, बी नंबर है अनुविज्ञान विशारद और सी नंबर कॉलेज जाने वाला विद्यार्थी, डी नंबर में से सभी। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा, निम्न में से जो संदर्भ का समूह वो इनमें से सभी है, इसलिए राइट आंसर हो जाएगा डी नंबर। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि अर्ध सहभागी समूह का प्रत्यय किसने प्रतिपादित किया? ऑप्शन मिल जाएंगे सोरोकिन, आगबर्न, जिन्सबर्ग और डी नंबर मैकाइवर। तो क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा अर्ध सहभागी समूह का प्रत्यय जो प्रतिपादित किया है उनका नाम है जिन्सबर्ग, इसलिए राइट आंसर इसका हो जाएगा सी नंबर। ओके, अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि निम्न में से कौन द्वितीयक समूह नहीं है? नंबर एक क्लासरूम छात्र, एक शहर, मजदूर यूनियन, राजनैतिक पार्टी। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा जो द्वितीयक समूह नहीं है वो है क्लासरूम के छात्र, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ए नंबर। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि संदर्भ समूह प्रत्यय सर्वप्रथम किसने प्रतिपादित किया? ऑप्शन मिल जाएंगे Allport, Sorokin, C number Hyman और डी नंबर मार्टन। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा संदर्भ समूह प्रत्यय सर्वप्रथम जो प्रतिपादित प्रतिपादित किया था उनका नाम है हाइमन, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा सी नंबर। ओके, तो दोस्तों फाइनली आज की इस वीडियो में सोशोलॉजी जो कि आप सभी समझ समझ सकते हैं एक सब्जेक्ट है जो कि इसके लेसन का नाम है सामाजिक समूह। इससे रिलेटेड आज की इस वीडियो में मैंने ट्वेंटी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट रखे थे जो कि एग्जाम में रिपीट हुए हैं, जो कि आपके आने वाले एग्जाम के लिए काफ़ी हेल्पफुल हैं। तो ये अगर आप अच्छे समझ के जाते हैं तो दो चार नंबर आपके इसमें से फंस जाएंगे। और भी बहुत सारे लेसन हैं जिनमें जल्द ही वीडियो आ जाएगी अगर आप कमेंट करते हैं तो। आप इंडिया किसी भी यूनिवर्सिटी के छात्र हो, आप किसी भी ये सब्जेक्ट का मॉडल पेपर चाहिए तो मैं फिर से बोलूँगा आप कमेंट करिएगा, मैं उस पर वीडियो बनाने की पूरी कोशिश करूँगा और मैं बनाता ही हूँ। तो ज़्यादा से ज़्यादा लोग आप मॉर्निंग और इवनिंग की क्लासेस ज्वाइन करिए, ठीक है। मॉर्निंग और इवनिंग की क्लासेस ज्वाइन करिए और ज़्यादा से ज़्यादा लोग आप ज्वाइन करेंगे तो अच्छा लगेगा पढ़ाने में भी और आप लोगों की समझ में भी आएगा। और वीडियो को शेयर कर दिया करिए अपने दोस्त यार तक, ठीक है। और साथ साथ में मैं आपको बता दूं, अगर आपको इस सभी क्वेश्चन की पीडीएफ चाहिए आंसर सहित तो आप लोग कमेंट में बताइएगा। और मेरे टेलीग्राम का चैनल का लिंक भी शायद मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, तो उससे ज्वाइन हो जाइए। वहाँ पर मैं टेलीग्राम पर सारे क्वेश्चन की पीडीएफ प्रोवाइड कर दूंगा आप लोगों को, ठीक है। अब हम आपको मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।